Yes welcome back to the channel. तो गाइस, जैसे कि आप सभी जानते ही होंगे कि फोर्ड इंडिया में अपनी गाड़ियों के प्रोडक्शन को बंद करने वाला है। जिनके पास फोर्ड की कार्स है तो क्या उनको सर्विस के बारे में घबराने की ज़रूरत है? क्या फोर्ड सच में इंडिया छोड़ के जाने वाली है? काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। इंडिया में फोर्ड की शुरुआत 1994 में महिंद्रा एंड महिंद्रा के साथ मिलकर हुई थी। तब कंपनी का नाम था महिंद्रा एंड फोर्ड। काफ़ी तगड़े प्रोडक्ट लॉन्च किए इस कंपनी ने इंडिया में। अगर मैं इनमें से कुछ के नाम गिनाऊँ तो उनका नाम है Ford Fiesta, Ford Ikon, Ford Fusion और इसी के साथ Ford EcoSport, Ford Figo, Ford Freestyle, fordaspire और फोर्ड की एंडेवर। सबसे पहली बात, क्या ये कंपनी इंडिया छोड़ के जा रही है? तो इसका जवाब है बिल्कुल भी नहीं। इंडिया में फोर्ड के दो प्लांट्स हैं, जिसमें से एक चेन्नई में है और एक गुजरात में। दोनों ही प्लांट्स की मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी लगभग 4 लाख यूनिट्स पर ईयर की है और इसमें फोर्ड ने अस्सी हज़ार गाड़ियाँ बनाई, जिसमें से चालीस हज़ार बाहर बेची गई हैं और चालीस हज़ार इंडिया में। इस कंपनी ने लगभग 2.5 मिलियन डॉलर्स इन्वेस्ट करा है और उसके बाद में इस कंपनी को 2 बिलियन डॉलर्स का लॉस हुआ है। इतना घाटा झेलने के बाद इस कंपनी ने अपने मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स इंडिया में बंद करने का फैसला सुना दिया है। इसके अलावा इंजन वगैरह जैसे जो पार्ट्स होते हैं जो यहाँ पे बनाए जा रहे हैं, उसकी मैन्युफैक्चरिंग 2022 के सेकेंड क्वार्टर में यहाँ पर रोक दी जाएगी। बाद में इस कंपनी ने काफ़ी अच्छा value for money package provide किया, लेकिन जैसे जैसे कंपटीशन बढ़ता गया इनकी गाड़ियाँ आउटडेटेड होती गई, अपनी गाड़ियों को इन्होंने अपडेट नहीं किया, लोगों ने ख़रीदना पसंद नहीं करा और धीरे धीरे ये नौबत आ गई कि इन्हें ये मैन्युफैक्चरिंग प्लांट बंद करना पड़ा। शुरुआत में इस कंपनी की आफ्टर सेल्स सर्विसेज उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं थी और इसी के साथ में इसकी सर्विस कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा महंगी हुआ करती थी। लेकिन फीगो और इकोस्पोर्ट जैसी गाड़ियों को लॉन्च करने के बाद में इस कंपनी ने अपनी आफ्टर सेल सर्विसेज को तो सुधारा ही, उसी के साथ में अपनी सर्विस कॉस्ट भी कम कर दी। जिस टाइम पे लोगों को ग्लोबल एनकैप के जी के बारे में तक नहीं पता था, उस टाइम पे इस कंपनी ने अपनी गाड़ियों के अंदर छः एयरबैग तक दिए थे। सारी चीज़ों में सुधार होने के बाद भी लोगों ने इस कंपनी की गाड़ियाँ इसलिए और नहीं खरीदी क्योंकि लोगों के मन में अभी भी हाई मेंटेनेंस कॉस्ट और बेकार आफ्टर सेल सर्विसेज का डर था। अगर आप फोर्ड की गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो जो स्टॉक डीलर और कंपनी के पास में बचा हुआ उसमें से ख़रीद सकते हैं। इस पर आपको तगड़ा डिस्काउंट मिलने के भी चांसेस हैं। जो गाड़ियाँ बिक चुकी हैं उनकी सर्विस और पार्ट्स अवेलेबिलिटी में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, जैसा कि फोर्ड ने बताया है। और इन सभी गाड़ियों पर फोर्ड लगभग आठ साल तक सर्विस देगा। काफ़ी सारे लोगों का सवाल है कि क्या फोर्ड अब इंडिया में गाड़ियाँ बेचेगा, तो जवाब है हाँ। लेकिन फोर्ड इंडिया में अपने सिर्फ फ्लैगशिप प्रोडक्ट्स को ही बेचेगा, जैसे कि फोर्ड मस्टैंग और फोर्ड मस्टैंग ईवी। शेवरोलेट के इंडिया छोड़ने के बाद में लोगों ने कहा कि फोर्ड भी इंडिया छोड़ देगा। बाद में तो फोर्ड का ऐसा कोई भी प्लान नहीं था, लेकिन जिस तरीके से सेल्स गिरती जा रही थी, कंपनी को बार बार घाटा हो रहा था, कंपनी को इंडिया छोड़ना पड़ गया। इस फोर्ड के पास जो गाड़ियों का स्टॉक बचा हुआ है, क्या आप उसमें से फोर्ड की गाड़ियाँ खरीदना चाहेंगे या फिर आपके पास फोर्ड की कोई सी गाड़ी है, तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो गाइस, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए drive safe, thanks for watching.